वेलकम आपर यहां पर हम BSc Nursing Government and Private जो भी कॉलेज़ जमु और कश्मीर में हैं यहां पर वो कितनी सीट्स हैं आपकी कॉलेज़ वाइस वो हम यह भी डिसक्स कर लेंगे क्योंकि अभी हम से स्टुडेंस कुछ कह रहे थे कि हमें कॉलेज़ वाइस सीट्स का पता करना है कौन से क इतनी सीट्स हैं चाहे वह गौवर्मेंट हो चाहे प्राइवेट हो उसको परामेडिकल के लिए भी हम जल्दी जल्दी से यह डिसक्स करते हैं सबसे पहले आपके बास 24 ऐसे कॉलेज़ हैं और सीट्स की बात करें तो टोटल यहां पर 1240 सीट्स हैं उससे पहले अगर चैनल कॉलेज गांदिन अगर जमू की बात करें तो यहां पर टोटल 60 सीट्स हैं उसी तरह गोर्में नर्सिंग कॉलEज गंग्याल जमू में 80 सीट्स हैं राजीव गांदी कॉलज अफ नर्सिंग चक बलवाल जम्मू जो है इसमें 80 सीट्स बी डवल ई डबल एड़े एड़े अ स्टीफन कालज नर्सिंग चक बलवाल जमू इसमें 80 सीट्स है स्टीफन कालज आफ नर्सिंग मीरा साहिब जमू 80 सीट्स उसी तरह फिर ये कालज है श्रीमादा वैशनू देवी ठीक है ना वोमेंस के लिए 54 सीट्स है उसी तरह बाबो गुलामशा बाचाज बी जी एस बी सब्सक्राइब जो कि आफ बी जी एस बी आईस बी उ का सिरनगर में अपका 50 सीट्स है एंगर्मिन्य कालजकर में अननत नागम्य भी नर्सिंग की सीट्स हैं 30 कैंपtwo अ कि यह गोर्व मेंटैञक差 उसके बाद नर्सिंग कालेज और कि पार मुल्ड यह कालेज़ाने के बाद यह को फिविट çalış कालेज हो सिहातै अ क्रुडेमााई आपके पास 70 campus जो college है ये भी government है 50 seats है सेद ये वालो college है nursing medical technology मुंतकी ठीक हैने इसमें 40 seats है उसके बाद आगे 40 seats है इस college में ये जो आलमदार college है अर्ष institute जो है ये सरीनगर में 30 seats है सेम कॉलेज 30 सीट्स उसके बाद इस कॉलेज में 75 सीट्स हैं रमजान इंस्टूट पैरामेडिकल जो सिरनगर में है इसमें भी आपक बास 30 सीट्स हैं दता रनपत कॉलेज कठुवा में 70 और हनिफा नर्सिंग कॉलेज सोपोर में 40 सीट्स टोटल है 1240 ठीक 1240 जो सीट्स है नर प्राइवेड में 70 तू 90,000 पर एर हो सकती है लेकिन गॉर्मेंट अगर सीट आपको मिलते है गॉर्मेंट कॉलेज में तो आप्रोक्स 70,000 पर एर या इस तरह से कुछ आपको पर स्मिस्टर निफ पर एर रहेगा शायद मिल सकते है गॉर्मेंट कॉलेज में अब यहाँ पर गवर्मेंट और प्राइवेट कॉलज है यू टिया जमो कश्मीर में अब कौन-कौन से ऐसे डिसीप्लेंस हैं कौन-कौन से पैरामेडिकल कॉर्स हैं वो आप सबसे पहले शेयर कर लेते हैं उसके बाद आप सीड्स चेक कर सकते हैं कि मेडीकल लैब टेकनौलोजी एक ये कॉर्स है उसका बाद बीए सी ओपरेशन ट्यूर्ट ठाक्नौलोजी उसके बाद बीए से रेटियो ग्राफी टेकनौलोजी आप इसमें भी अटमिशन ले सकते हैं B.S.C. anesthesia critical care ये operation theater में जो होता है इसके लिए ये भी आप ये course भी कर सकते है B.S.E. anesthesia technology ठीक है उसके बाद B.S.E. cardiac care technology है जो उसके बाद B.S.E. respiratory care technology है ये भी paramedical course है B.S.E. radiation technology ये भी आप कर सकते हैं ठीक है नया उसके बाद B.S.E. medical technology कर सकते हैं बिस्टी नियुरो साइंसिस उसके बाद फिजियो थेरापी कर सकते हैं बिस्टी रेडियो थेरापी कर सकते हैं ठीक है तो यह जो सीड्स हैं यह आपके पास यहां पर पैरा मैडिकल की मतलब यह कोर्सेज जो आप कर सकते हैं वन तो थ्री फोर फाइज सिक्स सेवन एट काफी पॉस्ट आती रहती हैं ओके लैब टेकनालोजी बगएरा तो ये कॉर्सिस हैं अब यहां पर गॉर्मिन्ट मेडिकल कॉलज बारा मुला अनंतनाक सिरनगर डोडा राजोरी कठुवा जमू इन में भी सीड्स होती हैं स्कीम सोरा में भी उसके बाद तीन और कॉलजिस है अर्ष इंसिट्ट आफ हेल्थ साइसी टेकनालोजी सिरनगर में जो है डाल्फिन इंसिट्ट है जो मेडिकल टेकनालोजी पुलवामा में उसके बाद एक और जो सिरनगर में है ठीक है ये को ये डाक्टर कादरी कॉलेज आप मेडिकल लैबराटरी टेकनालोजी ठीक है ना जो है वो 20 सीट्स यहां पर मिलती है आपको स्किम सोरा में उसको स्किम सोरा की बात करें तो और कौन सा यहां पर टेकनलोजी कोर्स है जो आपके पास यहां पर 20 सीट्स मिलती है आपको B.S.E. मेडिकल टेकनलोजी तो टोटल 78 यहां पर सीट्स आपको देखने को मिलती है ओके उसी तरह फिर और भी बहुत सारे ऐसे कॉलोजी से आप चक कर सकते हैं इनमें सीट्स टोटल कितनी है सबसे पहले अगर बात करें जम्मू में तो जम्मू में टोटल 110 सीट्स हैं डिफरेंट गुपर टेकनलोजिख याख बात करते हैं जैसे टर्यचिकल में तुके क्लोजिवी के लिए 20 हैं गोर्ट मेंडिकल कॉल्ज जम्मू में 20 गोपोरिकोर्ट कषेड़ के लिए 20 अपरेशप़ों ≦ुब कुरेंच कोवरते हैं च displacement च्चेडियोव के जसे आदेचकेडोर गो उसको राजोरी में भी इसी तरह से 60 सीट्स हैं इसकी सभी इन कॉलोजिस में ये तीनों कोर्स हैं एक यहां पर अगर बात करें सिरिनगर अनतनाग और 12 मुला में 1010 सीट्स आपको भी ऐसी रेडियोग्राफिक टेकनोलजी की मिल जाती है 1010 सीट्स ठीक उसके बाद यहां पर आपको जो है वो स्किन सोरा में हमने डिसकस कर लिया तो यहां पर एक और कोर्स जिसकी सीट्स आपको मिलती हैं पर 25 सीट्स बीसी रेडियोग्राफिक टेकनोलजी ठीक है यह जो है यह आप देख सकते हैं इस तरह से सीट मैटरिक्स है उसके बाद यहां पर रेजरवेशन क देख लेते हैं फी को फी क्या रहेगी यह तो यहां पर आपको एक्जाम हो गया आपका काफी अच्छा हार्ट पेपर आया था अब यहां पर फी देखिए यहां पर फी क्या दिया है इन्होंने गोवर्मेंट या प्राइवेट कॉलज बीसी नर्सिंग के लिए ट्विशन फी नर्सिंग गोवर्मेंट कॉलजिस में नील लेकिन ऐसा नहीं आपको फी पे करनी होगी ठीक और ट्विशन फी अगर प्राइवेट की बात करें तो 75,000 पर यह पर यह आपको प्राइवेट नर्सिंग के लिए पे करना होगा प्रामेडिकल के लिए और टेक्नॉलजी को ठीक है तो यह था आपका सीट मैट्रिक्स और कुछ फी की तरफ हमने देखा रिजर्वेशन नहीं रहेगी न्यू रिजर्वेशन के तहट जो है अड्मिशन मिलेगी एससी के लिए 8% स्ट के लिए 10% उसके बाद ओसी जो भी ओबीसी वाले 4% एलसी वाले 4% आर बीए 10% प चिल्डन आफ डिफेंस परसनल यह 3% है और जो आपका चिल्डन आफ पैरामेल्टरी फोर्स जे एंड के पॉलिस परसनल अच्छा यह आगया आपका ठीक है 0.1% ठीक है कि देखिये जमन कश्मीर पॉलिस में जितने भी इसें वह स्वीगिभी में आरे ठीक है सारी इसी डीपी नहीं तो यहां पर जो भी केंड़ेट्स है यहां पर लिखा गया है उनके लिए वन परसंट है ठीक है ना चिल्डना पेरामेलिटरी फोर्सिस एन जिर्मन कश्मी पॉलिस परसनल ठीक है तो यह कुछ फी और सीट मैटरक्स को हमने देखा मिलते हैं अगली वीडियो पर तब तक लि सब्सक्राइब करें तो यह कुछ परसनल ठीक है जे के पीम यह देख लीजिए बहुत जरूरी था कुछ स्टूडन्स चक करते हैं इसको ठीक है जमन कश्मीर पॉलिस परसनल सो गुड़ लग गुड़ बाई